स्वागत है दोस्तों आप सभी का trading chanakya के यूट्यूब चैनल में। मेरा नाम है anmol mittal और आज की वीडियो में दोस्तों चर्चा करने वाले हैं चाइना की। जी हाँ, अब देखिए चाइना के अंदर फैला है पेंडेमिक, एक नया वेरिएंट फैला है, फैला चाइना के अंदर है, stock market इंडिया की गिर गई है। ग्लोबल मार्केट की बात करें तो बहुत ज़्यादा इंपैक्ट नहीं है ग्लोबल मार्केट पे, लेकिन स्पेशली इंडिया की बात करें यहाँ के stock market के अंदर ज़रूर इंपैक्ट देखने को मिल रहा है। अब हम ये नहीं कह सकते कि भाई ये कोरोना की वजह से ही है, हो सकता है आने वाले कुछ दिनों में कोई नई न्यूज़ या नया कुछ कंसर्न सुनने को मिले, क्योंकि मार्केट हमेशा रिएक्ट पहले करती है, न्यूज़ बाद में आती है, मेरा ऐसा मानना है। लेकिन खैर बिजनेस स्टैंडर्ड की एक रिपोर्ट आई है, रिपोर्ट बड़ी चौंकाने वाली है और इस रिपोर्ट की अगर माने और सच में अगर ऐसा है तो ये बहुत ही पैनिक कंडीशन हो सकती है किसी भी कंट्री, किसी भी देश के लिए, ये कह सकते हैं पूरी दुनिया के लिए एक खतरनाक कंडीशन हो सकती है। तो यहाँ पर अगर हम ध्यान दें तो यहाँ पर एक रिपोर्ट क्या कह रही है कि China likely seeing 1 million Covid cases infections और 5000 वायरस की मृत्यु एवरी डे हमें देखने को मिल रही है। 5000 वायरस इज डेथ हमें डेली देखने को मिल रही है और 1 मिलियन कोविड केसेस, 1 मिलियन समझते हैं आप, 10 लाख, 10 लाख कोविड केसेस चाइना के अंदर डेली आ रहे हैं। साथ ही साथ अगर नीचे वाली लाइन पर नजर डालेंगे ना तो ये और खतरनाक है। इस लाइन पर नजर डालेंगे तो ये लाइन कह रही है कि जो करंट वेव है may seeing the daily case rate raise, rate rise to 3.7 million in January. जनवरी तक ये रेट राइज हो जाएगा और ये हो जाएगा 3.7 मिलियन यानी 37 lakh daily बेसिस पर। और कौन कह रहा है इसको? ये इसको कह रहा है अकॉर्डिंग टू एयरफिनिटी लिमिटेड, जो लंदन बेस्ड एनालिटिक्स फर्म है, तो ये कह रही है। तो अगर हम इसकी बात माने कि जिस हिसाब से कोविड फैल रहा है चाइना के अंदर, जो नया वेरिएंट आया है और उसका कहा यह जा रहा है कि अगर कोई इस वेरिएंट पे इन्फेक्शन, इन्फेक्शन आता है किसी को तो वो कम से कम सत्रह से अठारह लोगों को और इन्फेक्ट कर देता है, यानी इसकी जो रफ्तार है वो बहुत तेज़ है। अगर हम कुछ पुराने वेरिएंट्स की बात करें जो हमने सुने हैं, उनके अंदर क्या हो रहा था कि एक व्यक्ति 6 या 7 लोगों को इन्फेक्ट कर रहा था, लेकिन ये नया वाला वेरिएंट एक व्यक्ति को 17-18 व्यक्ति से इन्फेक्शन मिल रहा है और कितनी ज़बरदस्त तरीके से स्प्रेड हो जाएगा ये आप सोच के देखिए। तो ये कारण दोस्तों बताया जा रहा है भाई शेयर बाजार के गिरने का, हालांकि ये हो भी सकता है लेकिन ये नहीं भी हो सकता। रीज़न क्या है भाई, सिर्फ इंडिया ही क्यों गिर रहा है? अगर इतनी पैनिक कंडीशन है तो सबको गिरना चाहिए, अमेरिका को भी गिरना चाहिए, यूरोप को भी गिरना चाहिए, भी इंडिया के अंदर ही ऐसा क्या है पता नहीं। लेकिन हम बात करें अगर टेक्निकल एनालिसिस की, क्योंकि हम तो टेक्निकल एनालिस्ट हैं, हम तो डाटा को टेक्निकल को देख करके मार्केट के अंदर कोई भी व्यू बनाते हैं कि मार्केट का क्या एक्शन है और उसको हम फॉलो करते हैं। तो उस हिसाब से अगर हम नज़र डालें तो आपको पता लगेगा कि मार्केट की कंडीशन क्या है। तो सबसे पहले अगर हम निफ्टी का चार्ट देखें तो आपको यहाँ पर पता लगेगा कि निफ्टी का चार्ट खराब होता हुआ जा रहा है।
अगर मैं आज की और कल की बात करूं स्पेशली, ये जो दो कैंडल्स हमें देखने को मिल रही है रेड कैंडल्स, ये मार्केट के अंदर अच्छे सिग्नल्स नहीं हैं। ये मार्केट के अंदर कहीं ना कहीं पैनिक कंडीशंस क्रिएट कर रहे हैं। साथ ही साथ मार्केट के अंदर जब भी ट्रेंड रिवर्स होता है तो स्विंग्स अपोजिट डायरेक्शन में बनने शुरू हो जाते हैं। जैसे कि आप पहले देख रहे थे मार्केट के अंदर स्विंग्स कुछ इस तरीके से ऊपर बन रहे थे। मार्केट ने एक टॉप बनाया था लगभग ये 18,900 के आसपास। उसके बाद अगर आप करंट अप स्विंग्स में नजर डालेंगे तो अब वो स्विंग्स कुछ नीचे बनते हुए आपको दिखाई दे रहे हैं, राइट। ये बात समझ रहे हैं आप। तो एज पर टेक्निकल एनालिसिस तो ट्रेंड मार्केट का खराब हो गया है, लेकिन फिर भी ट्रेंड खराब होने के बाद फिर भी मार्केट के अंदर ये 18,000 का जो लेवल है ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। अगर ये 18,000 का लेवल टूट जाता है, मार्केट उसके नीचे कंफर्टेबली ट्रेड करना शुरू करता है बिना किसी प्रॉब्लम के, तो समझ जाइए मार्केट जो है वो डाउन ट्रेंड में ही चला गया है। अब जब तक मार्केट के स्विंग्स ऊपर बनने शुरू नहीं होंगे तब तक मार्केट के अंदर आप मंदी के सौदे पे थोड़ा सा ध्यान देंगे तो ज़्यादा बेटर होगा। तो टेक्निकल एनालिसिस तो ये कह रहा है, लेकिन अगर हम बैंक निफ्टी की बात करें तो बैंक निफ्टी की भी बात कर लेते हैं कि भाई बैंक निफ्टी हमें क्या कह रहा है, क्योंकि हम अगर गिरावट की बात करें सबसे पहले निफ्टी 50 गिरना शुरू हुआ था, उसके बाद बैंक निफ्टी गिरना शुरू हुआ है। तो सबसे पहले जो वीकनेस है वो निफ्टी 50 ने दिखाई थी। तो बैंक निफ्टी का अगर आप चार्ट देखेंगे तो चार्ट तो इसका भी खराब हो रहा है, लेकिन इतना खराब नहीं है जितना आपको निफ्टी 50 का देखने को मिल रहा है। उसके अंदर जो दो, दो स्विंग्स बन चुके हैं, दो वेव्स बन चुकी है, वो एक पैनिक कंडीशन है। लेकिन अगर मैं इस चार्ट को थोड़ा बड़ा करता हूं बैंक निफ्टी के, तो आपको एक चीज देखने को मिलेगी, <clears throat> ध्यान दीजिएगा इसके ऊपर। हाल ही में बैंक निफ्टी ने एक बहुत बढ़िया रेजिस्टेंस ब्रेक करा था। अगर आप ये देखेंगे, ये देखिए, हाल ही में बैंक निफ्टी ने एक बहुत जबरदस्त रेजिस्टेंस ब्रेक करा था। ये वाला जो दो पॉइंट है आप यहां पर देखेंगे, एक पॉइंट है ये फर्स्ट पॉइंट, सेकंड पॉइंट है ये, उसके बाद यहां इसने ब्रेक कर दिया था। और यहां पर ये जो दो रेजिस्टेंस है ये लेवल है लगभग 42,000। तो ये बात समझ में आ रही है, 42,000 पे बैंक निफ्टी ने एक रेजिस्टेंस ब्रेक करा था, उसके बाद ये ऊपर गया, 2000 पॉइंट्स ऊपर गया है, उसके बाद वो नीचे आ रहा है। तो बहुत बार हमें देखने को मिलता है कि जब भी मार्केट कोई रेजिस्टेंस ब्रेक करती है तो एक बार उसको टेस्ट करने के लिए वापस नीचे आती है। तो हो सकता है ये ऊपर गया था, अब वो वापस उसको टेस्ट करने के लिए नीचे आ रहा है 42,000 तक, फिर वापस यहाँ से घूम के और ऊपर चले जाए। क्योंकि जैसे कि मैंने बोला कि ग्लोबल मार्केट इतनी खराब नहीं है जितनी Indian stock market हमें खराब दिख रही है। इसका एक मेनली रीजन हो सकता है कि एक रिसेंटली बहुत सारा हाइप आया था, मार्केट स्ट्रांगली ऊपर गई थी और पर डे बुलिश ही हो रही थी, एक करेक्शन फेस आएगा, उसके बाद वापस रिवर्स कर जाएगा, ऐसी पॉसिबिलिटी है। बैंक निफ्टी का चार्ट इतना ज़्यादा वीक नहीं है, इसका चार्ट वीक तब होगा जब ये 42,000 के नीचे आकर कंफर्टेबली ट्रेड करना शुरू कर देगा, तब आप कह सकते हैं कि बैंक निफ्टी का चार्ट भी वीक हो गया है। अब कोई भी नए ट्रेड की जो अपॉर्चुनिटी है आप तभी ढूंढिए जब मार्केट आपको थोड़ा गिरावट का रुझान आपको दिखे, तो उस समय ही आप ट्रेड की अपॉर्चुनिटी ढूंढे। अगर मार्केट को रिवर्स करना है तो 42,000 का रिस्पेक्ट करना पड़ेगा, इसके ऊपर निकलना पड़ेगा, तब जाकर के ये वापस अपने बुलिश फेस में जाने को दिखता है। तो ये होगी दोस्तों टेक्निकल एनालिसिस की बात। मार्केट के अंदर क्या चल रहा है, जो न्यूज़ चल रही है वो आप देख ही रहे हैं न्यूज़ चैनल्स के ऊपर। लेकिन साथ में अगर हम ओपन इंटरेस्ट की बात करें तो उससे भी थोड़ी सी एक पिक्चर क्लियर होगी कि ओपन इंटरेस्ट क्या कह रहा है। ओपन इंटरेस्ट क्या होता है, इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो मैंने बनाई है। मेनली ऑप्शंस फ्यूचर्स के अंदर जो ट्रेड्स चल रहे हैं उसका एक डाटा होता है कि भाई कितने लोगों ने बुलिश साइड किया, कितने लोगों ने बेरिश साइड की पोजीशंस क्रिएट करी है। तो अगर उसके हिसाब से हम यहाँ बात करें तो हमें पता लगेगा कि ओपन इंटरेस्ट क्या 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 कहानी हमें कहने की कोशिश कर रहा है। तो एक बार ओपन इंटरेस्ट चेक कर लेते हैं हम। तो यहाँ पर देखिए एनालिस्ट पे जाएंगे, ओपन इंटरेस्ट पे क्लिक करेंगे और निफ्टी को हम एक बार कंसीडर कर लेते हैं क्योंकि जो हमारी नेक्स्ट एक्सपायरी है वो मंथली एक्सपायरी है। तो यहाँ देखिए ओपन इंटरेस्ट क्या कह रहा है। तो अगर आप नीचे लेवल्स देखेंगे तो सबसे ज़्यादा जो ओपन इंटरेस्ट हमें यहाँ दिखाई दे रहा है वो यहाँ दिखाई दे रहा है, लगभग सात मिलियन सेवन एम यानी सत्तर लाख कॉल राइटर अठारह हजार पाँच सौ रुपये पे बैठे हुए हैं। <coughs> यानी कहने का मतलब ये है कि ये मार्केट को यहाँ से ऊपर जाने नहीं देना चाहते और वो ये कह रहे हैं कि हम मार्केट को यहाँ से नीचे गिराने का काम करेंगे। ठीक उसके बाद 18,400 पर भी देखिए काफ़ी अच्छा ओपन इंटरेस्ट है, लगभग 6 मिलियन यानी 60 लाख लोग बैठे हैं, कॉल राइटर बैठे हैं। और 18,300 पे भी कम नहीं है, यहाँ भी 5 मिलियन के आसपास लोग बैठे हैं। थोड़ी बहुत यहाँ जो सपोर्ट हमें देखने को मिल रहा है वो दिख रहा है 18,000 के लेवल पर निफ्टी के, यानी 18,000 के लेवल पर पुट राइटर बैठे हुए हैं 6 मिलियन के आसपास और ये कह रहे हैं कि हम मार्केट को यहाँ से नीचे जल्दी से नहीं जाने देंगे। यानी मार्केट का जो एक लास्ट जो उम्मीद है वो है 18,000 का लेवल। अगर ये टूटता है फिर मार्केट के लिए जो नीचे के जो लेवल्स हैं ना ये कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं रख जाते, ये मार्केट बहुत तेज़ी से नीचे गिरती हुई भी दिख सकती है आपको। ठीक, अगर आप ओपन इंटरेस्ट पे नज़र डालें बैंक निफ्टी के तो वहां से भी आपको कुछ पिक्चर क्लियर होगी कि बैंक निफ्टी क्या कह रहा है। तो ये आ गया बैंक निफ्टी का डाटा। अगर आप यहाँ देखेंगे, ध्यान देंगे तो सबसे ज़्यादा जो ओपन इंटरेस्ट है वो है 43,000 पे। 43,000 पर कॉल राइटर बैठे हुए 2.5 मिलियन यानी 25 लाख आप कह लीजिए, 25 लाख कॉल राइटर यहाँ बैठे हुए हैं जो मार्केट में रुकावट का काम कर रहे हैं। उसके बाद देखिए फोर्टी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड पर अगर आप ध्यान देंगे तो ये लगभग लगभग बराबर ही है, कोई खास डिफरेंस नहीं है, यानी दोनों लड़ रहे हैं इस लेवल के ऊपर। और लास्ट अगर सपोर्ट की बात करेंगे तो ये आपको यहाँ दिख रहा है 1.5 मिलियन, जो है लगभग पंद्रह लाख के आसपास, और ये लेवल है 42,000 का, जो एक लास्ट सपोर्ट है बैंक निफ्टी का। अगर यहाँ से ये नीचे जाता है तो मार्केट काफ़ी वीक हो जाएगा और यहाँ से हो सकता है कि शार्पली हमें नीचे का मूव देखने को मिले। तो कहानी दोस्तों ये बयां हो रही है, अगर हम टेक्निकल एनालिसिस और ओपन इंटरेस्ट की बात करें जो डाटा एनालिसिस के अंदर आता है, तो ये कहानी हमें देखने को मिल रही है। फिलहाल जो जो भी फैल रहा है चाइना के अंदर या इंडिया के अंदर, जो उसके ऊपर रिएक्शन होने वाले हैं वो तो आने वाले समय में ही पता लगेगा, लेकिन फिलहाल जो मार्केट का रुझान है वो कंफर्टेबल नहीं है, अनकंफर्टेबल है। तो मार्केट के अंदर थोड़ा सा आपको सतर्क रहने की ज़रूरत है, अपनी जो ओवरनाइट पोजीशंस है उसको कम करने की, उसको प्रोटेक्ट करने की ज़रूरत है। और ऐसी कंडीशन में जब आपसे मार्केट नहीं संभल रही हो तो चुपचाप भी बैठ बैठ सकते हैं आप, या मार्केट के अंदर ऐसी स्ट्रेटेजी आप बनाएं जिसके अंदर अगर मार्केट आपके अगेंस्ट चली गई तो आपको ज़्यादा नुकसान ना हो। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। जल्दी मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, God bless you, bye bye दोस्तों।